हेलो फ्रेंड्स, गुड मॉर्निंग। स्वागत है आप सबका SHIVKRUPA CLASSES पर। दोस्तों, इस वीडियो में हम लोग RPF Constable व SI एग्जाम 2024 के आल शिफ्ट में पूछा सकने वाले मोस्ट इंपॉर्टेंट जीके जीएस व करंट अफेयर्स के प्रश्नों को सॉल्व करेंगे। दोस्तों, आपके एग्जाम्स में जीके जीएस व करंट अफेयर्स के जितने भी टॉपिक्स से क्वेश्चंस पूछे जाने हैं, उन सभी टॉपिक्स को कलेक्ट करके ए टू जेड एक एक क्वेश्चन व एक एक फैक्ट चुन चुन के डाला गया है। इसके अलावा आपके प्रीवियस ईयर एग्जाम्स में पूछे गए प्रश्नों को भी शामिल किया गया है। साथ में एक्स्ट्रा फैक्ट को पूरी तरह से कवर करने का प्रयास किया गया है। तो दोस्तों, आप लोग इन्हें कॉन्सेंट्रेट होकर सॉल्व करें। क्वेश्चंस कम सॉल्व होने पर पुनः प्रश्नों का रिवीजन करें, ताकि RPF Constable व SI एग्जाम 2024 में आप लोग जीके जीएस व करंट अफेयर्स के टॉपिक से अच्छे से अच्छा स्कोर कर सकें। ध्यान रखें दोस्तों, आपके एग्जाम में आपका पूरा जीके यानी कि हिस्ट्री, पॉलिटी, ज्योग्राफी, इकोनॉमिक्स, आपका पूरा मिसलेनियस का चैप्टर यानी कि विविध का चैप्टर, पूरा आपका जीएस यानी कि जनरल साइंस व करंट अफेयर्स, आपके एग्जाम में इनका अच्छा खासा वेटेज है। 50 क्वेश्चन आपके यहाँ से पूछे जाएंगे। तो चलिए दोस्तों, ज़्यादा समय न लेते हुए हम लोग इन सभी मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्नों को सॉल्व करना शुरू करते हैं। दोस्तों, क्वेश्चन नंबर वन है हमारा, महिला प्रीमियर लीग 2024 यानी कि डब्ल्यूपीएल 2024 का खिताब किस टीम ने जीता? रिसेंटली करंट से मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, बिल्कुल आपके ट्रेंड में है, आपके लेवल में है। क्वेश्चन है हमारा, महिला प्रीमियर लीग 2024 यानी कि डब्ल्यूपीएल 2024 का खिताब किस टीम ने जीता? करेक्ट आंसर होगा रॉयल चैलेंजर्स बेंगलोर ने। अब चूंकि दोस्तों करंट से हमारा क्वेश्चन आया हुआ है, तो इस टॉपिक से जितने भी क्वेश्चंस बनते हैं अधिकांश प्रश्नों को हम लोग यहीं पे कवर करेंगे। यही हमारे प्रिपरेशन की स्ट्रेटजी है दोस्तों कि जिस भी टॉपिक्स को हम लोग उठाएंगे उस टॉपिक्स के अधिकांश प्रश्नों को पूरे एक्स्ट्रा फैक्ट के साथ वहीं पे कवर करेंगे। ध्यान दीजिएगा दोस्तों, आप लोग सारे क्वेश्चन सिलेक्ट रखे गए हैं। पहला पॉइंट है हमारा, महिला प्रीमियर लीग 2024 यानी कि डब्ल्यूपीएल 2024 का खिताब रॉयल चैलेंजर्स बेंगलोर ने जीत लिया है। आयोजन की बात की जाए तो नई दिल्ली में किया गया। विजेता टीम रॉयल चैलेंजर्स बेंगलोर रही, जिस टीम की कप्तान स्मृति मंधाना थी। उप विजेता की बात की जाए तो दिल्ली कैपिटल्स रहा, जिस टीम की कप्तान मेग लैनिंग थी। संस्करण ये दूसरा था और इसमें टोटल दोस्तों पांच टीमों ने हिस्सा लिया था। थोड़ा सा नोट देखेंगे आप लोग दोस्तों, महिला प्रीमियर लीग के पहले संस्करण के विजेता टीम की बात की जाए तो मुंबई इंडियंस है और महिला प्रीमियर लीग के पहले संस्करण के उप विजेता टीम की बात की जाए तो दिल्ली कैपिटल्स है। ये भी आप लोग पूरी तरह से ध्यान रखेंगे। चलते हम लोग अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन क्या है दोस्तों हमारा, रणजी ट्रॉफी 2024 का खिताब किसने जीता? करेक्ट आंसर होगा मुंबई ने। अगला क्वेश्चन है दोस्तों हमारा, रणजी ट्रॉफी 2024 का खिताब किसने जीता? करेक्ट आंसर होगा मुंबई ने। एक्स्ट्रा फैक्ट देखेंगे, विजेता टीम की बात की जाए तो मुंबई क्रिकेट टीम रहा, ये बयालीसवां खिताब था। उप विजेता की बात की जाए तो विदर्भ रहा, इसमें मुंबई टीम के कप्तान अजिंक्य रहाणे थे और विदर्भ टीम के कप्तान की बात की जाए तो अजय वाडेकर थे। पूरी तरह से आप लोग प्रिपेयर रहेंगे दोस्तों। जो आपके एग्जाम में आपका पूरा GK, history, polity, geography, economics, पूरा मिसलेनियस, पूरा जनरल से करंट करंट में दोस्तों हम लोगों ने 2023 से स्टार्ट किया था। रिसेंटली 2024 के मई 2024 तक के करंट को भी पूरी तरह से हम लोग अपडेट कर चुके हैं और इन सभी क्लासेस के वीडियोस के पीडीएफ हमारे द्वारा अभ्यर्थियों को दिए जा रहे हैं। चलते हम लोग अगले क्वेश्चन की ओर। क्या हमारा क्वेश्चन, मियामी ओपन 2024 में महिला एकल का खिताब किसने जीता? करेक्ट आंसर होगा डेनियल कोलिंस ने। आपके एग्जाम के लिए सुपर क्वेश्चन रहेगा। नेक्स्ट, राष्ट्रीय महिला हॉकी टीम के कोच के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो हरेंद्र सिंह को किया गया है। पूरी तरह से आप अपडेट रखेंगे। नेक्स्ट, टी ट्वेंटी मैच में बारह हजार रन बनाने वाले पहले भारतीय खिलाड़ी कौन बने हैं? तो विराट कोहली हैं। नेक्स्ट, पेरिस ओलंपिक 2024 में भारत के ध्वजवाहक कौन बने हैं? तो शरद कमल। पूरी तरह से आप अपडेट रखेंगे। चलते हम लोग अगले क्वेश्चन की ओर। क्या हमारा क्वेश्चन, वर्ल्ड एथलेटिक्स चैंपियनशिप 2027 का आयोजन कहाँ होगा? तो बीजिंग चीन में किया जाएगा। आगामी खेल प्रतियोगिता से ध्यान देंगे, एग्जैक्ट लोकेशन भी हमारे द्वारा डाल दिया गया है, ताकि अगर आपके ऑप्शन में यही आता है तो ना क्वेश्चन आपसे मिस हो और ना ही क्वेश्चन आपसे गलत हो। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, वर्ल्ड एथलेटिक्स चैंपियनशिप 2025 का आयोजन कहाँ होगा? तो टोक्यो जापान में होगा। दोनों क्वेश्चन से आप लोग पूरी तरह से प्रिपेयर रखेंगे। नेक्स्ट, ऑस्ट्रेलियन ओपन 2024 में पुरुष एकल का खिताब किसने जीता? तो जन्निक सिनर ने जीता है, जो कि इटली से आते हैं। मोस्ट क्वेश्चन रहेगा। और यूनाइटेड कप 2024 का खिताब किसने जीता है? तो ये जर्मनी ने जीता है। पूरी तरह से आप अपडेट रहेंगे। चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन हमारा क्या लगा है दोस्तों, देखेंगे आप लोग। क्वेश्चन रखा गया है, पंद्रहवें आईसीसी अंडर नाइनटीन विश्व कप 2024 का एक दिवसीय खिताब किसने जीता? तो ये ऑस्ट्रेलिया ने जीता है। एक्स्ट्रा फैक्ट देखेंगे, आयोजन इसका दक्षिण अफ्रीका में किया गया। विजेता इसमें ऑस्ट्रेलिया रही। उप विजेता टीम की बात की जाए तो भारत रहा। ऑस्ट्रेलिया टीम के कप्तान दोस्तों हुइस वेबजेन थे और भारतीय टीम के कप्तान इसमें उदय सहारन थे। पूरी तरह से अपडेट रखेंगे। चलते अगले क्वेश्चन की ओर। क्या हमारा क्वेश्चन, भारतीय ओलंपिक संघ यानी कि आईओसी के सीईओ कौन बने हैं? रघुराम अय्यर। मोस्ट क्वेश्चन रहेगा आपके एग्जाम के लिए। पॉइंट देखिएगा, अध्यक्ष की बात की जाए यानी भारतीय ओलंपिक संघ आईओसी के अध्यक्ष कौन है? तो पीटी उषा हैं। दोनों क्वेश्चन आपके क्लियर हो चुके हैं। सीईओ भारतीय ओलंपिक संघ के वर्तमान में कौन है? रघुराम अय्यर और अध्यक्ष पीटी उषा हैं। स्थापना भारतीय ओलंपिक संघ की की गई थी 1927 में और इसका मुख्यालय नई दिल्ली में है। पूरी तरह से दोस्तों आप अपडेट रखेंगे। चलते हैं दोस्तों, थोड़ा सा पीडीएफ के बारे में बात करेंगे, पुनः हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलेंगे। ध्यान देंगे आप लोग, चार पीडीएफ यहाँ पे हमारा लगा हुआ है, लेकिन हम लोग सबसे पहले दोस्तों RPF constable और एसआई एग्जाम 2024 के बारे में बात करेंगे, जिसका यहाँ पे हम लोग प्रिपरेशन भी कर रहे हैं। दोस्तों इसमें जो आपका पाठ्यक्रम है हम लोग बात कर चुके हैं, आपका पूरा जीके यानी कि हिस्ट्री, पॉलिटी, ज्योग्राफी, इकोनॉमिक्स, आपका पूरा मिससेलेनियस यानी विविध का चैप्टर जो कि आपके एग्जाम में पूरी तरह से टेन में रहता है। इसके अलावा आपका जीएस जिसका अच्छा खासा वेटेज भी है, जनरल साइंस व करंट अफेयर्स, इन सब के पूरे पाठ्यक्रम को टोटल 25 पीडीएफ में कवर कर लिया गया है, जिसकी पेड फीस सौ रुपये रखी गई। व्हाट्सअप नंबर आप लोगों के सामने, जहां पर आप जुड़कर पीडीएफ ले सकते हैं। इसी नंबर पे दोस्तों आप लोग पीडीएफ से रिलेटेड या वैकेंसी से रिलेटेड कोई जानकारी चाहिए, डाउट्स हैं तो आप डायरेक्टली कॉल करके बात भी कर सकते हैं। सेकंड पीडीएफ के बारे में बात करेंगे, जो हमारा कंबाइंड पीडीएफ है दोस्तों अभ्यर्थियों को दिया जा रहा है बिहार एसएससी और बिहार पुलिस कांस्टेबल का। ये भी पीडीएफ पूरी तरह से कंप्लीट है। Next PDF UP police constable exam 2024 का, ये भी अभ्यर्थियों को दिया जा रहा है, पूरी तरह से कंप्लीट, नया वर्जन रेडी कर दिया गया है। पाठ्यक्रम आप लोग जानते होंगे दोस्तों, आपका पूरा जीके आएगा, पूरा आपका मिसलिनियस यानी विविध आएगा, पूरा जीएस आएगा, करंट आएगा, सामान्य हिंदी आएगा, यूपी स्पेशल में स्टेटिक और करंट, सब कुछ पूरी तरह से ट्वेंटी नाइन यानी कि उनतीस पीडीएफ में कवर किया गया है। लास्ट पीडीएफ जो हमारे द्वारा दोस्तों अभ्यर्थियों को दिया जा रहा है वह एसएससी सीपीओ एसआई एग्जाम 2024 के नाम से है। और आप लोग जानते हैं कि एसएससी के द्वारा जितने भी एग्जाम्स कंडक्ट करवाते हैं, इसके अलावा चाहे वो सीजीएल हो, सीएचएसएल हो, एमटीएस हो या फिर जीडी, इन सब के पाठ्यक्रम को पूरी तरह से कवर कर रहा है। एक बात कहना चाहेंगे दोस्तों, जितने लोग पीडीएफ ले चुके हैं, ले रहे हैं ऑलरेडी दोस्तों, आप लोग इन पीडीएफ को अच्छे से रिवाइज करें। पीडीएफ आपके एग्जाम के लिए पूरी तरह से सक्सेसफुल रहेगा अगर आप इसको अच्छे से रिवाइज कर ले जाते हैं। चलते हैं हम लोग अगले क्वेश्चन की ओर। क्या हमारा क्वेश्चन, विटामिन डी का रासायनिक नाम क्या है? करेक्ट आंसर होगा कैल्सीफेरॉल। ये भी आपका एवरग्रीन टॉपिक है, ट्रेंडिंग टॉपिक आप लोग जानते हैं, आपके एग्जाम्स में विटामिन से रिलेटेड क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। तो यहाँ पे दोस्तों इस टॉपिक से रिलेटेड एक सीट हम लगा दिए हैं, सब कुछ इस टॉपिक से रिलेटेड जितने भी क्वेश्चंस बनते हैं पूरी तरह से कवर कर लिया गया है। अगर इस टॉपिक को आप दोस्तों इस सीट को पूरी तरह से रिवाइज रखते हैं तो इस टॉपिक से यानी विटामिन से रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन आपके एग्जाम में आए ना क्वेश्चन आपसे मिस हो सकते हैं, ना ही क्वेश्चन आपसे गलत हो सकते हैं। यहाँ पे कमी का प्रभाव यानी कि कौन सी विटामिन की कमी से कौन सा रोग होता है, ये भी पूरी तरह से मेंशन कर लिया गया है। तो चलिए शुरू करते हैं हम लोग। क्वेश्चन है हमारा, विटामिन डी का रासायनिक नाम क्या है? करेक्ट आंसर होगा कैल्सीफेरॉल। अब एक तरफ विटामिन है, फिर दोस्तों रासायनिक नाम उनके दिए गए हैं, फिर कमी का प्रभाव यानी कौन सी विटामिन से कौन सा रोग होता है। विटामिन ए पहला पॉइंट है हमारा, इसका रासायनिक नाम रेटिनॉल होता है, इसकी कमी से रतौंधी होती है। Vitamin B one most important, इसका रासायनिक नाम थायमीन होता है, इसकी कमी से बेरी बेरी होता है। आगे बढ़ेंगे हम लोग। नेक्स्ट है दोस्तों vitamin B two most important, रासायनिक नाम इसका रिबोफ्लेविन होता है, इसकी कमी से किलोसिस होता है। नेक्स्ट विटामिन बी सिक्स की बात की जाए तो इसका रासायनिक नाम पायरिडॉक्सिन होता है, इसकी कमी से रक्त क्षीणता और चर्म रोग जैसे दोस्तों होते हैं। आगे बढ़ते हैं हम लोग। विटामिन बी सिक्स के बाद में हमारा विटामिन बी ट्वेल्व है, इसका रासायनिक नाम साइनोकोबालामिन होता है, इसकी कमी से रक्त क्षीणता और तंत्रिका तंत्र की गड़बड़ियाँ जैसे रोग हो सकते हैं। विटामिन बी सी आपका मोस्ट इम्पोर्टेंट रहेगा ही, एस्कॉर्बिकम रासायनिक नाम होता है, हजार बार पूछा गया है, इसकी कमी से स्कर्वी रोग होता है। विटामिन ई की बात की जाए तो इसका रासायनिक नाम टोकोफेरॉल होता है, इसकी कमी से जनन क्षमता की कमी। और लास्ट है विटामिन के, जिसका रासायनिक नाम रिबोफिलोक्विनोन होता है, इसकी कमी से चोट पर रक्त का थक्का न जमना आप लोग जानते हैं। डायरेक्टली क्वेश्चन बार बार पूछा जाता है कि कौन सी विटामिन की कमी से रक्त का थक्का नहीं जमता है, तो विटामिन के है। चलते हम लोग अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन क्या है दोस्तों हमारा, देखेंगे हम लोग। क्वेश्चन रखा गया है, मीनाक्षी मंदिर भारत के किस राज्य में स्थित है? करेक्ट आंसर होगा मदुरई तमिलनाडु में। कहाँ पे? मदुरई तमिलनाडु में। भारत के जो महत्वपूर्ण दोस्तों इमारतें और मंदिर हैं, डायरेक्टली क्वेश्चन बनते हैं, आप लोग जानते हैं। सांची का स्तूप हजार बार पूछा गया है। तो इस टॉपिक से रिलेटेड जितने भी क्वेश्चन बनते हैं आपके सभी एग्जाम में पूछे जाते हैं, रिपीट होते रहते हैं, उन सभी दोस्तों प्रश्नों को पूरी तरह से इस सीट में कवर कर लिया गया है। अगर इस सीट को आप लोग पूरी तरह से रिवाइज रखते हैं तो इस टॉपिक से रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन आपके एग्जाम में आते हैं ना क्वेश्चन आपसे मिस हो सकते हैं और ना ही क्वेश्चन आपसे गलत हो सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं हम लोग। क्वेश्चन है हमारा, मीनाक्षी मंदिर भारत के किस राज्य में स्थित है? करेक्ट आंसर होगा मदुरई तमिलनाडु में। एग्जैक्ट लोकेशन भी डाल दिया गया, ध्यान रखेंगे आप लोग। अब एक तरफ महत्वपूर्ण इमारतों एवं मंदिरों के नाम देंगे, दूसरी तरफ उनकी स्थिति यानी लोकेशन हमें बताने हैं। सबसे पहले अजंता एवं एलोरा गुफा, ये कहाँ पे स्थित है? तो औरंगाबाद महाराष्ट्र में। नेक्स्ट है दोस्तों शांति निकेतन, मोस्ट इंपॉर्टेंट, ये बीरभूम पश्चिम बंगाल में स्थित है। आगे बढ़ते हैं हम लोग। सांची का स्तूप हजार बार पूछा गया, रायसेन मध्य प्रदेश में स्थित है। रायसेन भी ध्यान रखें आप लोग, अगर ऑप्शन में यही आए तो आपके क्वेश्चन गलत ना हो। नेक्स्ट लिंगराज मंदिर की बात की जाए तो भुवनेश्वर उड़ीसा में स्थित है। आगे बढ़ते हैं हम लोग। अगला क्या है दोस्तों हमारा सूर्य मंदिर, जिसे काला पैगोडा के नाम से भी जाना जाता है, ये कोणार्क ओडिशा में स्थित है। नेक्स्ट है दक्षिणेश्वर काली मंदिर, मोस्ट इंपॉर्टेंट, कोलकाता पश्चिम बंगाल में स्थित है। सोमनाथ मंदिर हजार बार पूछा ही गया है, गिर सोमनाथ गुजरात में स्थित है। कैलाश मंदिर एलोरा महाराष्ट्र में स्थित है। त्र्यंबकेश्वर मंदिर नासिक महाराष्ट्र में स्थित है। महाबलेश्वर मंदिर महाराष्ट्र में स्थित है। उसके बाद दिलवाड़ा जैन मंदिर हजार बार पूछा गया, ये भी वनडे एग्जाम का फेवरेट क्वेश्चन है। माउंट आबू राजस्थान में स्थित है। ब्रह्मा मंदिर आपका पुष्कर राजस्थान में स्थित है। पूरी तरह से आप अपडेट रहेंगे। थोड़े से और रह गए हैं, क्या क्या है दोस्तों? रामेश्वरम मंदिर नेक्स्ट है हमारा, जो कि तमिलनाडु में स्थित है। मीनाक्षी मंदिर आपका मदुरई तमिलनाडु में है, जो आपका क्वेश्चन था। बृहदेश्वर मंदिर तंजावुर तमिलनाडु में है। नटराज मंदिर चिदम्बरम तमिलनाडु में है, एक साथ दे दिया गया ये। वेंकटेश्वर मंदिर की बात की जाए तो तिरुपति आंध्र प्रदेश में है। वैष्णो देवी मंदिर आप लोग नाम सुनिए जानते भी है, जम्मू कश्मीर में है। और खजुराहो मंदिर दोस्तों ये छतरपुर मध्य प्रदेश में है। पूरी तरह से आप अपडेट रहेंगे। सब्सक्राइब करें दोस्तों आप हमारे स्टडी चैनल SHIVKRUPA CLASSES को इसी तरह के वीडियोस के लिए। पीडीएफ के बारे में ऑलरेडी बात हो चुकी है। कंबाइन है हमारा बिहार एसएससी में बिहार पुलिस कांस्टेबल का, RPF constable SI exam 2024, SSC CPO SI exam 2024 और यूपी पुलिस कांस्टेबल एग्जाम 2024। बढ़ते हम लोग अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन हमारा क्या से दोस्तों देखेंगे आप लोग। क्वेश्चन रखा गया है, भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में संसद के संयुक्त अधिवेशन का प्रावधान है? तो अनुच्छेद 108 है। क्वेश्चन कहाँ से आया हुआ दोस्तों? पॉलिटी से आया, विशेषकर आर्टिकल से पूछा गया। तो इस टॉपिक से यानी पॉलिटी के जितने मोस्ट आर्टिकल से क्वेश्चंस बनते हैं। इसके अलावा जो और भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं आपके सभी वनडे एग्जाम के लिए फेवरेट रहते हैं, सब में बार बार पूछे जाते हैं, रिपीट होते रहते हैं। उन प्रश्नों को दोस्तों यहाँ पे कलेक्शन किया गया है, ऐसे क्वेश्चंस रखे गए हैं। अगर आप पूरी तरह से प्रिपेयर रखेंगे तो यहाँ से दोस्तों पॉलिटी के बहुत सारे क्वेश्चंस आपके एग्जाम के लिए आपको पूरी तरह से क्लियर रहेंगे। चलिए शुरू करते हैं हम लोग। क्वेश्चन था हमारा, भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में संसद के संयुक्त अधिवेशन का प्रावधान है? करेक्ट आंसर हुआ हमारा अनुच्छेद 108 में। अब पहले क्वेश्चन की ओर चलेंगे। क्या हमारा क्वेश्चन, किस अनुच्छेद में मंत्रीगण सामूहिक रूप से लोकसभा के प्रति उत्तरदायी होते हैं? करेक्ट आंसर होगा अनुच्छेद 75 में। कॉन्स्टेंट होकर सॉल्व करेंगे। आर्टिकल के एक एक क्वेश्चन मोस्ट इंपॉर्टेंट है यहाँ पे। नेक्स्ट है महान्यायवादी यानी कि भारत का प्रथम विधि अधिकारी जिसे भी कहा जाता है, अटॉर्नी जनरल ऑफ इंडिया की नियुक्ति किस अनुच्छेद के अंतर्गत की जाती है? करेक्ट आंसर होगा अनुच्छेद 76 के अंतर्गत। नेक्स्ट, संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत राष्ट्रपति अध्यादेश जारी कर सकता है? तो अनुच्छेद 123 है। नेक्स्ट, संविधान के किस अनुच्छेद के तहत राष्ट्रपति वित्त आयोग का गठन करता है? तो अनुच्छेद 280 है। पूरी तरह से आप अपडेट रहेंगे। आगे बढ़ते हैं।
संसद को संविधान संशोधन का अधिकार संविधान के किस अनुच्छेद में वर्णित है? करेक्ट आंसर होगा अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ में। नेक्स्ट, संविधान के किस अनुच्छेद में मूल कर्तव्यों का वर्णन है? करेक्ट आंसर होगा अनुच्छेद इक्यावन का में। अगला है, वित्तीय आपात की घोषणा संविधान के किस अनुच्छेद में वर्णित है? तो अनुच्छेद 360 में। और संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत राष्ट्रपति लोकसभा भंग कर सकता है? तो अनुच्छेद पचासी है। पूरी तरह से आप अपडेट रहेंगे। आगे बढ़ते हैं हम लोग। अगला क्वेश्चन हमारा क्या है दोस्तों, देखेंगे आप लोग। क्वेश्चन रखा गया है संविधान में वर्णित, क्वेश्चन को देखेंगे, चार क्वेश्चन यहाँ पे सुपर लगाए गए हैं। पहला है, संविधान में वर्णित समवर्ती सूची की प्रेरणा किस देश के संविधान से ली गई? तो ऑस्ट्रेलिया से। अगला है, संविधान में वर्णित संसदीय शासन प्रणाली किस देश के संविधान से ली गई है? तो ब्रिटेन से। नेक्स्ट है, संविधान में वर्णित मूल अधिकार किस देश के संविधान से लिया गया? तो संयुक्त राज्य अमेरिका से। और भारतीय संविधान की संशोधन प्रक्रिया किस देश के संविधान से ली गई? करेक्ट आंसर होगा दक्षिण अफ्रीका से। पूरी तरह से अपडेट रहेंगे। अब चार क्वेश्चन एक साथ देखेगा ताकि कंफ्यूजन क्रिएट ना हो। पहला है, भाषाई आधार पर राज्यों का पुनर्गठन किस वर्ष किया गया? तो उन्नीस सौ छप्पन में। नेक्स्ट, राज्य पुनर्गठन आयोग का गठन कब किया गया? उन्नीस सौ तिरपन में। अगला है, भाषाई आधार पर गठित भारत का प्रथम राज्य कौन सा है? तो आंध्र प्रदेश है। और राज्य पुनर्गठन आयोग के अध्यक्ष कौन थे? तो फजल अली थे। पूरी तरह से अपडेट रहेंगे। आगे बढ़ते हम लोग। अगला क्वेश्चन क्या है, किस संशोधन द्वारा पंचायती राज व्यवस्था को संवैधानिक दर्जा प्रदान किया गया? तो तिहत्तरवां संशोधन था जो कि उन्नीस सौ बानबे में किया गया था। अब ये चारों क्वेश्चन संविधान संशोधन से लगाए गए हैं। दूसरा है, संविधान के किस संशोधन द्वारा गोवा को पूर्ण राज्य का दर्जा दिया गया? हजार बार पूछा गया है। तो छप्पनवां संशोधन था जो कि नाइनटीन एटी सेवन में किया गया था। नेक्स्ट, किस संशोधन द्वारा दसवीं अनुसूची भारतीय संविधान में जोड़ी गई? तो बावनवां संशोधन था जो कि नाइनटीन एटी फाइव में किया गया था। वह अनुसूचित जाति तथा जनजाति आयोग का गठन किस संशोधन द्वारा हुआ? तो पैंसठवां संशोधन था जो कि नाइनटीन नाइन्टी में किया गया था। पूरी तरह से आप अपडेट रहेंगे। चलते हैं दोस्तों अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन हमारा क्या लगा है, जनगणना 2011 के अनुसार भारत का जनसंख्या घनत्व कितना है? करेक्ट आंसर होगा तीन सौ बयासी व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर। क्वेश्चन कहाँ से? सेंसस से आ गया आपके जनगणना 2011 से आ चुका है। तो जनगणना 2011 से जितने क्वेश्चंस निकलते हैं दोस्तों ए टू जेड ऐसे क्वेश्चंस हैं, आप देखेंगे आपके सभी एग्जाम में बार बार पूछे थे। ये जो सीट हमारी लगी दोस्तों इसी में से हाल ही में जीडी हुआ, भर भर के क्वेश्चन पूछे गए और रिपीट हुए हैं। तो अगर इस सीट को आप लोग पूरी तरह से रिवाइव रखेंगे तो जनगणना से रिलेटेड ए टू जेड बहुत सारे क्वेश्चन आपके पूरी तरह से कवर रहेंगे। चलिए शुरू करते हैं हम लोग। क्वेश्चन है हमारा, जनगणना 2011 के अनुसार भारत का जनसंख्या घनत्व कितना है? करेक्ट आंसर होगा तीन सौ बयासी व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर। अब चलिए ए टू जेड सारी चीजें हम लोग जनगणना को कवर करते हैं। पहला पॉइंट है, भारत में जनगणना की शुरुआत तो अठारह सौ बहत्तर में हुई थी लॉर्ड मेयो के कार्यकाल में। पूरी तरह से अपडेट रखेंगे। नेक्स्ट, भारत में नियमित जनगणना की बात की जाए तो अठारह सौ इक्यासी में कराई गई थी लॉर्ड रिपन के कार्यकाल में। दोनों पॉइंट से पूरी तरह से प्रिपेयर रहेंगे। नेक्स्ट, जनगणना संघ सूची का विषय है जिसका वर्णन संविधान के अनुच्छेद दो सौ छियालीस में है। नेक्स्ट, 2011 की जनगणना भारत की पंद्रहवीं जनगणना और स्वतंत्र भारत की सातवीं जनगणना थी। अगला है 2011 की जनगणना के समय जनगणना आयुक्त कौन थे? तो डॉक्टर सी चंद्रमौली थे। पूरी तरह से इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट 2011 की जनगणना का आदर्श वाक्य तो हमारी जनगणना हमारा भविष्य। ये इतनी बेसिक चीजें थी। अब चलिए जनगणना को देखते हैं। पहला पॉइंट है जनगणना 2011 के अनुसार भारत में कुल कितने जिले हैं? तो 640 जिले हैं। कितने जिले? 640 जिले। आगे बढ़ते हैं हम लोग, पहले पूरी सीट को अपने सामने करते हैं। आगे बढ़ते हैं। पहला क्वेश्चन है जनगणना 2011 के अनुसार भारत का सर्वाधिक जनसंख्या वाला राज्य कौन, जिला कौन सा है? तो थाने है, जो कि महाराष्ट्र में पड़ता है। और इसी के साथ देखेंगे जनगणना 2011 के अनुसार भारत का न्यूनतम जनसंख्या वाला जिला कौन सा है? तो दिबांग वैली है, जो कि अरुणाचल प्रदेश में पड़ता है। दोनों क्वेश्चन सबसे ज़्यादा और सबसे कम क्वेश्चंस को एक साथ सेट किया जाता है ताकि याद रखने में आसानी हो। आगे बढ़िएगा, जनगणना 2011 के अनुसार भारत का सर्वाधिक जनसंख्या घनत्व वाला राज्य कौन सा है? तो बिहार है। और जनगणना 2011 के अनुसार भारत का न्यूनतम जनघनत्व वाला राज्य कौन सा? अरुणाचल प्रदेश है। पूरी तरह से अपडेट रखेंगे। आगे बढ़ते हैं। पॉइंट है जनगणना 2011 के अनुसार भारत का जनसंख्या घनत्व तो तीन सौ बयासी व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर है, जो हमारा क्वेश्चन था। नेक्स्ट, जनगणना 2011 के अनुसार भारत का लिंगानुपात कितना है? तो दोस्तों नौ सौ तिरालीस, यानी कि एक हजार पुरुषों पर स्त्री की संख्या कितनी है? नौ सौ तिरालीस है। नेक्स्ट, जनगणना 2011 के अनुसार भारत की साक्षरता दर 74.04% है, जिसमें पुरुष साक्षरता दर 82.14% और महिला साक्षरता दर 65.46%। भर भर के जीडी में पूछा गया है। आगे बढ़िए, अगला पॉइंट है जनगणना 2011 के अनुसार भारत का सबसे साक्षर राज्य वो केरल है, सभी लोग जानते हैं। और जनगणना 2011 के अनुसार भारत का न्यूनतम साक्षर राज्य वो बिहार है। आगे बढ़िएगा, जनगणना 2011 के अनुसार भारत का सबसे साक्षर केंद्र शासित प्रदेश तो लक्षद्वीप है। इसी के साथ देखेंगे जनगणना 2011 के अनुसार न्यूनतम साक्षरता वाला केंद्र शासित प्रदेश कौन सा है? तो दादरा और नगर हवेली है। नेक्स्ट पॉइंट देखेंगे, जनगणना 2011 के अनुसार भारत का सर्वाधिक लिंगानुपात वाला राज्य कौन सा है? तो केरल है, सभी लोग जानते हैं। और जनगणना 2011 के अनुसार भारत का न्यूनतम लिंगानुपात वाला राज्य कौन सा है? तो हरियाणा है। पूरी तरह से आप अपडेट रहेंगे। आगे बढ़ते हैं, थोड़े से और रह गए हैं, क्या क्या है दोस्तों। अगला पॉइंट है जनगणना 2011 के अनुसार भारत का सबसे कम जनसंख्या वाला राज्य तो सिक्किम है। और इसी के साथ देखेंगे जनगणना 2011 के अनुसार भारत का सर्वाधिक जनसंख्या वाला राज्य कौन सा है? तो उत्तर प्रदेश है। पूरी तरह से आप प्रिपेयर रहेंगे। पीडीएफ के लिए व्हाट्सएप नंबर हमारा लगा हुआ है। बढ़ते हम लोग अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन हमारा क्या है दोस्तों, देखेंगे आप लोग। क्वेश्चन रखा गया है छठी पंचवर्षीय योजना की अवधि क्या थी? करेक्ट आंसर होगा 1980 से लेकर 1985 तक। क्वेश्चन कहाँ से आ गया? आपका एवरग्रीन टॉपिक पंचवर्षीय योजना। अब यहाँ पे दोस्तों हम नीचे एक सीट लगाए जिसमें फर्स्ट योजना यानी कि प्रथम पंचवर्षीय योजना से लेकर बारहवीं पंचवर्षीय योजना तक जितने क्वेश्चंस बनते हैं, जितने फैक्ट निकलते हैं आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं, उन सबको पूरी तरह से कवर किया गया है। चलिए पहले छठी पंचवर्षीय योजना को पहले देखिए। क्वेश्चन है, छठी पंचवर्षीय योजना की अवधि क्या थी? तो 1980 से लेकर पचासी तक। थोड़ा सा पॉइंट देखिए दोस्तों, छठी पंचवर्षीय योजना की अवधि 1980 से लेकर पचासी तक था, जो हमारा क्वेश्चन का आंसर है। इसने मूल्य नियंत्रण को समाप्त करके आर्थिक उदारीकरण को की शुरुआत को रेखांकित किया। पूरी तरह से प्रिपेयर रहेंगे, हर सेंटेंस से दोस्तों हमारे क्वेश्चंस बनते हैं जो कि आपके एग्जाम में बराबर पूछे जाते हैं। नेक्स्ट पॉइंट है, छठी पंचवर्षीय योजना के दौरान जनसंख्या वृद्धि को नियंत्रित करने के लिए परिवार नियोजन कार्यक्रम को शुरू किया गया। नेक्स्ट, छठी पंचवर्षीय योजना के दौरान शिवरमन समिति कभी नहीं भूलेंगे की सिफारिश पर उन्नीस सौ बयासी ध्यान रखेंगे। राष्ट्रीय कृषि एवं ग्रामीण विकास बैंक यानी कि NABARD, national bank for agriculture and rural development की स्थापना की गई थी, ध्यान रखेंगे। अब चलिए प्रथम पंचवर्षीय योजना से हम लोग शुरू करते हैं, बारहवीं तक चलेंगे। ध्यान दीजिएगा दोस्तों, भारत की पंचवर्षीय योजनाएं शुरू करते हैं हम लोग। प्रथम पंचवर्षीय योजना की अवधि की बात की जाए तो एक अप्रैल उन्नीस सौ इक्यावन से लेकर इकतीस मार्च उन्नीस सौ छप्पन तक। मॉडल हेराडोमर मॉडल पर आधारित थी। मुख्य उद्देश्य था कृषि विकास। नोट देखेंगे, इस योजना काल के दौरान कई बड़ी सिंचाई परियोजनाएं लगाई गईं, जैसे भाखड़ा नांगल परियोजना, दामोदर नदी घाटी परियोजना और ब्यास परियोजना। ये भी क्वेश्चन पलट पलट के पूछा था कि किस पंचवर्षीय योजना के दौरान भाखड़ा नांगल परियोजना, दामोदर नदी घाटी परियोजना, ब्यास परियोजना विकसित की गई, लगाई गई, तो प्रथम पंचवर्षीय योजना ही थी। अब चलिए द्वितीय पंचवर्षीय योजना की ओर हम लोग आगे बढ़ेंगे। ध्यान दीजिएगा, द्वितीय पंचवर्षीय योजना समयावधि एक अप्रैल उन्नीस सौ छप्पन से लेकर इकतीस मार्च उन्नीस सौ इकसठ तक। मॉडल की बात की जाए तो पीसी महालनोबिस मॉडल, उद्देश्य था औद्योगिक विकास। अब पॉइंट देखिएगा दोस्तों, द्वितीय पंचवर्षीय योजना के दौरान अनेक महत्वपूर्ण बृहद उद्योग जैसे राउरकेला, भिलाई और दुर्गापुर क्रमशः लगा हुआ, ध्यान दीजिएगा, जर्मनी, रूस और ब्रिटेन के सहयोग से स्थापित किए गए थे। एक पॉइंट और देखिएगा, द्वितीय पंचवर्षीय योजना के दौरान भारत में मिश्रित अर्थव्यवस्था का विकल्प चुना गया था। हर सेंटेंस को पूरी तरह से प्रिपेयर रखेंगे, इसलिए मैं रिवीजन व पीडीएफ के बारे में आप लोगों को फोकस करवाता रहता हूँ। सब कुछ आपके पीडीएफ में पूरी तरह से मिल जाएगा। तृतीय पंचवर्षीय योजना देखिएगा, उद्देश्य था आत्मनिर्भरता, कृषि एवं उद्योग का विकास। तृतीय पंचवर्षीय योजना पॉइंट देखिएगा, अपने उद्देश्य को प्राप्त करने में असफल रही, यही हजार बार पूछा गया है, इसलिए इसे एक असफल योजना माना जाता है, जिसके मुख्य कारण थे भारत चीन युद्ध उन्नीस सौ बासठ, भारत पाक युद्ध उन्नीस सौ पैंसठ तथा भूतपूर्व सूखा उन्नीस सौ छियासठ। दूसरा पॉइंट देखिएगा, तृतीय पंचवर्षीय योजना की असफलता के बाद सरकार को योजना अवकाश कब कब उन्नीस सौ छियासठ से सड़सठ, सड़सठ से अड़सठ, अड़सठ से दोस्तों उनहत्तर की घोषणा करनी पड़ी और इस अवधि में तीन वार्षिक योजनाएं तैयार की गई थी। इस पॉइंट से लाखों क्वेश्चंस बन चुके हैं एग्जाम में। हरित क्रांति की शुरुआत तृतीय पंचवर्षीय योजना के दौरान हुई थी, ये भी आप लोग ध्यान रखेंगे। चलते हम लोग चौथी पंचवर्षीय योजना की ओर।
देखिएगा, चौथी पंचवर्षीय योजना मॉडल था डी आर गाडगिल मॉडल। मुख्य उद्देश्य था स्थिरता के साथ आत्मनिर्भरता एवं कृषि तथा सिंचाई पर महत्व। अब तीन क्वेश्चन यहाँ से मोस्ट पर निकलते हैं। पहला है, किस पंचवर्षीय योजना में चौदह बैंकों का राष्ट्रीयकरण किया गया? तो चौथी पंचवर्षीय योजना थी। नेक्स्ट है, किस पंचवर्षीय योजना में भारत की कृषि वृद्धि दर सर्वाधिक रही? तो भी चौथी पंचवर्षीय योजना है। और किस पंचवर्षीय योजना के दौरान इसरो की स्थापना की गई? तो भी चौथी पंचवर्षीय योजना ही है। पांचवी देखेंगे, उद्देश्य क्या था दोस्तों? गरीबी उन्मूलन और आत्मनिर्भरता पर बल। गरीबी उन्मूलन ध्यान रखें। अब तीन क्वेश्चन देखिए। पहला है, किस पंचवर्षीय योजना में पहली बार गरीबी हटाओ का नारा दिया गया? पांचवी पंचवर्षीय योजना, लाखों बार पूछा गया है। नेक्स्ट, कौन सी पंचवर्षीय योजना जो केवल चार वर्ष ही चली थी? तो पांचवी पंचवर्षीय योजना ही है। और किस पंचवर्षीय योजना में भारतीय राष्ट्रीय राजमार्ग प्रणाली की शुरुआत हुई? तो भी पांचवी पंचवर्षीय योजना ही है। पूरी तरह से प्रिपेयर रखेंगे। छठी से अधिकांश दोस्तों हम लोग क्वेश्चन में ही अपने मोस्ट क्वेश्चन दोस्तों वहाँ पे फैक्ट को सॉल्व कर चुके हैं, लेकिन दो फैक्ट यहाँ से आप लोग देख लेंगे। छठी पंचवर्षीय योजना समाधि थी उन्नीस सौ अस्सी से पचासी, हम लोग देख चुके हैं। मुख्य उद्देश्य था गरीबी उन्मूलन और रोजगार में वृद्धि। अब दो क्वेश्चन देखिएगा। पहला है, किस पंचवर्षीय योजना का प्रारंभ रोलिंग प्लान को समाप्त करके की गई? तो छठी पंचवर्षीय योजना थी। और किस पंचवर्षीय योजना में समन्वित ग्रामीण विकास कार्यक्रम शुरू हुआ? तो भी छठी पंचवर्षीय योजना ही थी। अगला देखेंगे, सातवीं पंचवर्षीय योजना समाधि थी उन्नीस सौ पचासी से लेकर नब्बे, मुख्य उद्देश्य था रोजगार, शिक्षा तथा जन स्वास्थ्य का विकास। और यहाँ से पॉइंट दोस्तों, कौन सी पंचवर्षीय योजना यानी कि सातवीं पंचवर्षीय योजना प्रधानमंत्री राजीव गांधी के कार्यकाल के दौरान शुरू की गई थी, ध्यान रखेंगे। अब चलिए आठवीं पंचवर्षीय योजना की ओर। आठवीं से समाधि देखेंगे तो उन्नीस सौ बानवे से सत्तानवे, मुख्य उद्देश्य था मानव संसाधन का विकास। केवल एक क्वेश्चन देखिएगा, किस पंचवर्षीय योजना में प्रधानमंत्री रोजगार योजना यानी कि उन्नीस सौ तिरानवे में शुरू की गई थी? तो आठवीं पंचवर्षीय योजना ही है। नेक्स्ट, नौवीं पंचवर्षीय योजना की बात की जाए, समयावधि था उन्नीस सौ सत्तानवे से लेकर दो हज़ार दो, उद्देश्य था न्यायपूर्ण वितरण एवं समानता के साथ विकास, हजार बार पूछा गया है। नेक्स्ट, दसवीं पंचवर्षीय योजना देखेंगे, समाधि थी दो हज़ार दो से दो हज़ार सात, मुख्य उद्देश्य था गरीबी और बेरोजगारी को समाप्त करना एवं अगले दस वर्षों में प्रति व्यक्ति आय दोगुनी करना, ध्यान रखेंगे आप लोग। चलते हैं ग्यारहवीं पंचवर्षीय योजना की ओर। ग्यारहवीं पंचवर्षीय योजना के समाधि की बात की जाए तो दो हज़ार सात से दो हज़ार बारह, मुख्य उद्देश्य था तीव्रतम एवं समावेशी विकास। पॉइंट देखेंगे, किस पंचवर्षीय योजना में वर्ष दो हज़ार नौ में शिक्षा का अधिकार अधिनियम प्रस्तुत किया गया जो कि वर्ष दो हज़ार दस में लागू हुआ? तो ग्यारहवीं पंचवर्षीय योजना ही थी। बारहवीं देख लेंगे, समाधि दो हज़ार बारह से सत्रह, मुख्य उद्देश्य था तीव्रतम समावेशी और सतत विकास। इसके बाद आप जानते हैं पंचवर्षीय योजना समाप्त कर दी गई। उसके बाद उसके स्थान पर दोस्तों नीति आयोग का गठन किया गया एक जनवरी दो हज़ार पंद्रह को। नीति का फुल फॉर्म होता है national institute for transforming India. इसके प्रथम उपाध्यक्ष कौन थे दोस्तों? आप लोग कमेंट करके हमें जरूर बताएंगे। वर्तमान में बात की जाए तो उनके उपाध्यक्ष कौन है दोस्तों? सुमन के बेरी हैं और दोस्तों सी ओ श्री बी we are Subrahmanyam. वर्तमान में जो प्रधानमंत्री होते हैं वही नीति आयोग के अध्यक्ष माने जाते हैं। चलते हैं दोस्तों हम लोग यहाँ पे एक पॉइंट देखेंगे, ध्यान दीजिएगा, यहाँ से क्वेश्चन बराबर बनते हैं। योजना आयोग की स्थापना केंद्रीय मंत्रिमंडल के एक प्रस्ताव द्वारा, ये पॉइंट हजार बार पूछा गया है, 15 मार्च 1950 को गठित किया गया था। और योजना आयोग एक संवैधानिक संस्था नहीं है, भी आप लोग ध्यान रखेंगे। जैसे हमारा वित्त आयोग हो गया, संघ लोक सेवा, राज्य के लोक सेवा आयोग, निर्वाचन आयोग, ये सारी संवैधानिक संस्थाएं, लेकिन जो हमारा योजना आयोग था एक संवैधानिक संस्था नहीं था। चलेंगे आगे दोस्तों, पीडीएफ के लिए हमारा व्हाट्सअप नंबर लगा हुआ है। अगला क्वेश्चन क्या है दोस्तों हमारा, देखेंगे आप लोग। क्वेश्चन रखा गया है, डेसिबल किसे नापने के लिए प्रयोग में लाया जाता है? करेक्ट आंसर होगा वातावरण में ध्वनि। अब क्वेश्चन कहाँ से आ गया? जनरल साइंस से आ गया, तो क्या करेंगे, जनरल साइंस के मोस्ट क्वेश्चन को यहाँ पे हम लोग सॉल्व करेंगे। पहला क्वेश्चन है, खाद्य ऊर्जा को हम किस इकाई में माप सकते हैं? करेक्ट आंसर होगा कैलोरी में। नेक्स्ट है, दूरबीन को, दूरबीन का आविष्कार किसने किया था? गैलीलियो ने। नेक्स्ट है, लोहे के ऊपर जिंक की परत को चढ़ाने को क्या कहते हैं? तो गैल्वेनाइजेशन कहता है। और परमाणु बम का सिद्धांत किस प्रक्रिया पर आधारित है? नाभिकीय विखंडन पर। सिलेक्टेड क्वेश्चन रखे गए हैं। अब चार दोस्तों खोज से देखिए। पहला है, प्रोटॉन की खोज किसने की थी? करेक्ट आंसर होगा रदरफोर्ड ने। नेक्स्ट है, न्यूट्रॉन की खोज किसने की थी? जेम्स चैडविक ने। और इलेक्ट्रॉन की खोज किसने की थी? जे जे थॉम्सन ने। ध्यान दीजिएगा, रेडियो सक्रियता हजार बार पूछा गया है कि खोज किसने की थी? हेनरी बेकरेल ने। आगे बढ़ते हैं हम लोग। अगला क्वेश्चन आपका क्या दोस्तों, देखेंगे आप लोग। क्वेश्चन रखा गया है, बेकिंग सोडा का रासायनिक नाम क्या है? Sodium bicarbonate. Next, bleaching powder का रासायनिक नाम क्या है? Calcium oxychloride. फिर एक कृत्रिम वर्षा कराने में किस रसायन का प्रयोग किया जाता है? सिल्वर आयोडाइड का। और वायुयान के टायरों में कौन सी गैस भरी होती है? तो वो हीलियम है। आगे बढ़ेंगे, पहला क्वेश्चन यहाँ से, मानव शरीर में पाचन क्रिया कहाँ से प्रारंभ होती है? मुख से होती है। नेक्स्ट, पेसमेकर का संबंध किससे? हृदय से। और पेसमेकर का कार्य क्या है? दिल की धड़कन प्रारंभ करना। नेक्स्ट है, रक्त का शुद्धिकरण कहाँ पर होता है? तो किडनी में होता है। कहाँ पे होता है? किडनी में होता है। आगे बढ़ते हैं हम लोग। अब यहाँ से क्वेश्चन और देखिएगा, मानव शरीर में खून के शुद्धिकरण की प्रक्रिया को क्या कहते हैं? तो डायलिसिस कहा जाता है। दोनों ध्यान रखेंगे। नेक्स्ट, पाचन क्रिया में प्रोटीन किस पदार्थ में बदल जाते हैं? एमिनो अम्ल में। नेक्स्ट, पित्त किसके द्वारा पैदा किया जाता है? यकृत के द्वारा। और शरीर में हीमोग्लोबिन का कार्य क्या है? तो ऑक्सीजन का परिवहन करना है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, लाल रक्त कणिकाएं आरबीसी कहाँ उत्पन्न होते हैं? अस्थि मज्जा में। नेक्स्ट, मानव शरीर की किस ग्रंथि को मास्टर ग्रंथि कहा जाता है? तो पीयूष ग्रंथि है। वृद्धावस्था में मनुष्य की हड्डियां क्यों कमजोर हो जाती है? कैल्शियम की कमी से। और लास्ट क्वेश्चन हमारा, पालक के पत्तों में किसकी मात्रा सबसे अधिक होती है? तो आयरन की होती है। किसकी? आयरन की। तो ये थे दोस्तों इस सीरीज के टॉप एमसीक्यूज के प्रश्न, जिनको यहाँ पे हम लोगों ने सॉल्व किए हैं। उम्मीद है दोस्तों आप सभी लोगों ने सॉल्व किए होंगे और देखे होंगे कि यहाँ से आपके कितने प्रश्न सही हो रहे हैं। तो दोस्तों इसी तरह के वीडियोस के लिए आप हमारे स्टडी चैनल SHIVKRUPA CLASSES से जुड़े, चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि हमारे द्वारा दिए जाने वाले सभी वीडियोस आप क्रम से सबसे पहले देख सकें। तो मिलते हैं दोस्तों हम नेक्स्ट वीडियोस में। Thanks for watching.